आपको लगता है गर्ज में डूबा हुआ उपिता जिसने आपको अपनी जान से ज़्यादा प्यारी धर्ती के टुकड़े को पढ़ाई करने के लिए बेज दिया हो सोता होगा वो परिवार जो आपके आयस पने का सपना देख रहा है वो टूटू हुई छहपर के नेचे बारिस के दिनों कैसे सोता होगा सहाब बताएं कैसे सोता होगा फिर भी उस परिवार के जीवन में कभी अधेरा नहीं होता और तत्तीक नई सुभा सुर्योदे के साथ सकारात्मक्विचारों की पोर्टली खोलता हुआ अपने परिवार के सदस्यों को वो पिता ये एहसास कराता नजर आता है कि एक रिधाय ऐसा भी होगा जिसके धीरज हम होगे एक सरूबर ऐसा होगा जिसके नीरज हम होगे माना टिम टिम करते अधियारी रातों के तारे हम पर एक सविरा ऐसा होगा जिसके सूरज हम होगे कहां से आता है उस करज में डूबे हुई पिता के पास ये होसला आपका भी पूछना आपसे कहीं ज्यादा आपके परिबार पिता और माता पिता को विश्वास है कि एक दिन उनका बेटा आया बेटी आईएस आईफियस और कोई उच अधिकारी बनेगा और तवर पड़ेगी उनकी खुशियां जिन्दिकी के प्लेटफरम पर आज आप सभी के होजलों को प्रणाम करता है ये आप आईएस चैनल जो अपने देश और समाज को बेहतर दिशा देने म ततपर है समय सेज है नहीं पाप का भागी के वलब्याद जो तटस्त है समय लिखेगा उसका भी इतिहास उसका भी इतिहास आपको पता है दुनिया का सबसे बड़ा रोग मेरे बारे में क्या कहेंगे लोग कहने दो जिसे कहना है और हसने दो जिसे हसना है क्योंकि जिस जि ये अंडाजा लगाना मुस्किल है यदि सम्मान और बेहतर जिन्द के चाहिए तो लग जाओ और दिखा दो उन निंदकों को जिसे डर है कि आपके सफल हो जाने का आपके आगे बढ़ जाने का हाँ यदि बाल्टी को भरना होता है वो भी मीठे और निर्मल जल से तो रस्ती से बाल्टी को कुई में नीचे फेकना ही होगा बाल्टी के उपर आने पर मीठे जल के रूप में प्राप्त परिणाम इस बात का संकेत है कि अपिश्वी नाभ होगे कभी सम्मानियों मिलता नहीं पासाण में रोपा हुआ पौधा कभी खिलता नहीं सूरजगर ढ़लता न पूरग उसे मिलता नहीं अभी वक्त है पढ़ा लो अपनी रफ्तार जीत लो जिन्दगी की ये रेस और फहरा दो परजम अपने नाम का दमन कर दो उस गरीब पिता और मा की गरीबी का साकार कर दो उनके सपने जिसे देखने को बूढ़ी यांखे पथरा सी गई हैं उठो चलो भागो तब तक जब तक लक्ष हासिल ना हो मैं एहसास कराने आया हूँ और आपको आपकी ताकत का और पुलंद करने आया हूँ आपके होसलों को और बना लो मुझे जामवंत और टटोलते रहो अपनी हर्मान जीवाली सक्तियों को और रचते रहो इतिहास जैहिंद चेमा भारती